हलो दोस्तों मैं हूँ जितेंदर कुमार अगरवाल और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल कंपेनन भाई आज हम बात करने वाले हैं पतंजली सौंदरे शावर जेल के बारे में पतंजली सौंदरे शावर जेल को आपकी तुचा को साफ और पोर्षन देने के लिए डिजाइन किया गया है जिसे ताजा और पुनरजीवित महसूस कराता है मन भावन सुगन से यूग ये सम्वेदी अनुबव प्रदान करता है और आपकी इंद्रियों को स्पूर्थी दायक बनाता है और आपके मूड को बहतर बनाता है ये आपको फ्रेश रखता है नीम, तुलसी, ऐलुवेरा, हनी, केसर, हरी चाय और बादाम के तेल जैसे इंग्रिडियन्ट से तयार ये तुचा की नैच्रल नमी संतुलन को बनाए रखते हुए आसानी से अशुद्यों और गंदगी को हटा देता है पतंजली शावर जेल आपको हर शावर के साथ दीविय ताजगी और प्यूरिटी प्रदान करता है ये पतंजली आयरवेट लिमिटेड का प्रोड़क्ट है जिसकी शेल्फ लाई 24 महिने की होती है और ये मेड इन भारत प्रोड़क्ट है ये ओल टाइप ऑफ स्किन के लिए बहतरीन प्रोड़क्ट है ये डर्मेटरलोजिकल ये टेस्टेड है इसके इंग्रीडियंट्स के बारे में बात करें तो नीम, तुलसी, ऐलुवेरा, हनी, केसर, ग्रीन टी, एल्मन ओयल इसके इंग्रीडियंट्स हैं इस शावर जेल का मुख्यों देशे आपकी स्किन को चिकनाई और ताजगी देना है ये तेल और गंदगी को हटाने के लिए सीघे से साफ करने में मदद करता है आपको बता दें, यदि आपका शावर जेल हलका सॉम्मे और पिएच बैलेंस है तो आप इसे दिन में दो बार इस्तिमाल कर सकते हैं हाला कि साफदान रहें कि बहुत अधिक एक्सफॉलियेट ना करें क्योंकि इससे तोचा द्वारा उत्पादित प्राकर्तिक तेलों का संतुलन बिगड़ सकता है और शुष परदार और कभी-कभी खुजली वाली तोचा हो सकती है हाला कि शावर जेल और बोडी वाश आम तोपर गंदगी, पसीने और मद तोचा कोशिकाओं से तोचा को साफ करने का एक ही कारे करते हैं लेकिन शावर जेल अधिक आक्रमक उत्पाद होता है जो तोचा को अत्यदिक शुष कर सकता है दूसरी और बोडी वाश आम तोपर अधिक सौमे होता है जिसमें नमी के परिणाम बढ़ जाते हैं शावर जेल विशेश रूप से गर्म आदर जलवाईयों में रहने वाले या प्राकरती गरूप से तेलिये तोचा वाले लोगों के लिए एक उत्करष्ट विकल्प है क्योंकि शावर जेल बोडी वाश की तुलना में कम मोईस्टराइजिंग होता है इसलिए गर्म जलवाईयों में रहने वाले लोगों से लोगों या तेलिये तोचा वाले लोगों के लिए बहतर है पतंजली शावर जेल में सूडियम लॉइल सल्फेट का इस्तिमाल हुआ है जो एक सल्फेट है आज हम सल्फेट क्या है जिसको हमारे सौंदरे प्रोडेक्स में नहीं होना चाहिए आज हम इसी को पहले जानते हैं सल्फेट खनीच लवनों का एक समू है जिसकी उत्पती पाकरती या मानर निर्मित हो सकती है उबोकता उत्पादों में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला सौडियम लोगायल सल्फेट है ये पाम करनायल ओयल या पेट्रोलियम तेल स्तोतों से बने फैटी ऐलकॉल से आता है लेकिन सल्फेट कमपाउं या ओद्योगिक निर्मित सल्फेट आपके स्वास्त को परभावित कर सकते हैं कुछ उबोकता उत्पादों में सल्फेट के दुश्परभाव भी हो सकते हैं आपको बता दें, पानी में भी सर्फेट पाए जाते हैं, जो आपको नुकसान पहुचा सकता है पतंजली सौंदरे शावर जेल आपकी तोचा को साफ और पोशन देने के लिए डिजाइन किया गया है जिससे ये ताजा और पुनर जिवित महसूस कराता है ये नहाने के बाद आपके मूड को बैतर मनाता है आपको बता दें, मेरा ये वीडियो एजुकेशनल परपस के लिए बनाया गया है ये कंपनी का कोई ब्रांड प्रमोशन या एडवर्टिजमेंट नहीं है ये एक जैनुइन रिविव है तो दोस्तों, आज हमने पतंजली सौंधरे शावर जेल के बारे में जाना है मैं उमीद करता हूँ, मेरा ये वीडियो आपनों को पसंद आए वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें बेल आइकन दवाना ना भूलें, जिससे मेरा कोई भी नया वीडियो आए, तो उसका नोटिफिकेशन आपको जबी मिल जाए, धन्यों